हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब हमारी जो प्रकृती है उसमें ऐसी बहुत सारी चीजें हैं बहुत सारी वस्तुएं हैं जिनके बारे में हम लोग को कुछ भी नहीं पता है दोस्तो आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताने जा रहा हूँ जो बहुत ही फाइदेमंद है और आपके बहुत सारे मसले हल कर सकती है आपके बहुत सारी जो परिशानिया हैं हल कर सकती है और यह बहुत ही रेर चीज़ है दोस्तो बहुत ही मुश्किल से मिलती है यह है काली हल्दी दोस्तों हमने हल्दी के बारे में तो सुना है पर आपने कभी काली हल्दी के बारे में नहीं सुना होगा यह जो काली हल्दी है यह बहुत ही ज्यादा गुप्त चीजों में मानी जाती है गुप्त इन दे सेंस दोस्तों कि ये बहुत रेरली मिलती है या तो आपको टोना टोटका जो एकदम प्रॉपर टोना टोटका करते हैं उनके पास मिलेगी या वैद लोगों के पास मिलेगी या जो हल्दी की जिसे जो पीस्ते हैं जो पिसाई करते हैं उनके पास आपको मिल सकती है ये लेकिन आजकल दोस्तो आसानी से मिलने लग गई है काली हल्दी भी तो आप अगल वगल में पता करके काली हल्दी की का जुगार कर लीजे क्योंकि दोस्तों मैं जो आपको अभी काली हल्दी का उपाय बताने जा रहा हूँ वह बिलकुल अचूख है वेदो पुरानों में लिखे हैं और मेरे पर्सनल एक्सपीरेंस से दोस्तों मैं कह रहा हूँ कि आप यह जो उपाय मैं बताऊंगा आप उसको सही डंसे करिए आपको जरूर लाब होगा आप दीन दुगनी राच चौगनी उन्नती करोगे और दोस्तों एक बात यह जो उपाय है बहुत ही कठिन नहीं होगा सरल सा उपाय है कठिन आपका काम यही होगा कि आपको बस काली हल्दी का जुगाड करना है जो आपको आजकल मिल सकता है आपके अगल बगल में आप पता करिए और चट कर उसका जुगाड करिए और अपनी लाइफ की सारी समस्याओं का निदान करिए दोस्तो जो पहला उपाय है वो यह है कि अगर आपके परिवार में कोई बहुत दिन तक बिमार है जिसे एक दो दिन या common cold ठीक है लेकिन जब ऐसा होता है कि वो हमेशा बिमार ही रहे तो आपको यह नुस्का अपनाना है दोस्तो वो बिमारी चट पड दूर हो जाएगी आपको दो आटे का पेड़ा बनाना है उसमें गीला चना की डाल गीले चने की डाल आपको डालनी है और उसके साथ गुड और थोड़ी सी PCV काली हल्दी दोस्तो यह quantity इसमें कुछ नहीं है आपके पास जितनी भी काली हल्दी हो याद रहे कि आप अच्छी quantity में डाले या minimum से minimum quantity में भी डाल सकते हैं लेकिन आपको काली हल्दी का उप्योग जरूर करना है और उस पेड़े को रोल करके जो रोगी है उसके उपर से साथ बार फेड लेना है यह जो है टोटका दोस्तो इसको लगातार तीन गुरूवार को करने से आपको लाव होगा और जो अस्वस्त व्यक्ती है जो लंबे समय तक अस्वस्त है जो व्यक्ती वह जटपट ठीक हो जाएगा दोस्तो यह काले हल्दी का उपाय है याद रखेगा दोस्तो काले हल्दी का उपाए है यह अचूक उपाए है आपको पहले ही गुरुवार को यह मिलने लग जाएगा इसका लाब दोस्तो जो हमारा दूसरा उपाए है अगर किसी बच्चे को नजर लग गई है जोस्तो आजकल नजर तो बहुत ही आसानी से लग सकती है टीवी में आजकल गोयल टीम्टी सरिया वाले का एड भी आता है उसमें दिखाता है कि नजर लग जाए अगर बुरी नजर लग जाए तो क्या क्या हो सकता है तो एक चीज याद रखेगा दोस्तो अगर आपके बच्चे को या किसी को भी नजर लग गई है तो उसके लिए भी काली हल्दी यूज होती है ऐसे तो दोस्तो नजर उतारने के लिए कई तोटके हैं काली मिर्च का लेकिन कभी कभी ऐसा होता है बहुत कड़ी नजर होती है न उसके लिए आप ये तोटका अपना सकते हैं ऐसे तो काली मिर्श का भी टोटका अच्छा है पर नजर उतारने में अगर एकदम कड़ी नजर है एकदम एक्स्ट्रीम लेवल की नजर है तो आप ये यूज करें आपको काला कपड़ा लेना है यह भी बुद्धवार के दिन करना है दोस्तों एक चीज याद रखेगा बुद्धवार के दिन करना है आपको काला कपड़ा लेना है उसमें हल्दी को बांध देना है जो आपकी काली हल्दी है उसको बांधना है और साथ बार आपको जो बच्चा है या जिसको नजर लगी है उसके सर पे फेर देना है ये याद रखेगा कि आपको उसके सर पे साथ बार फेड़ना है और फिर उस काले कपड़े को जल में प्रवाहित कर देना है मतलब अगर आप गंगा जी जमना जी गोदावरी में प्रवाहित करते हो तो बहुत अच्छा है नहीं तो अगल बगल में जो आपके तालाब है जो फूल आप प्रवाहित करते हो जल में उसमें आप मत रखेगा इसको आपको अलग से इसको प्रवाहित करना है एकदम अलग से ना फूल ना पूजन सामगरी जो आप प्रवाहित करते हैं उसके साथ प्रवाहित नहीं करना है तो दोस्तो अगर यह जो काली हल्दी है आपको आपके जनम पत्री में अगर गुरु और शनी स उसे आप पीड़ित है चो आपकी जनम पत्री है उसमें अगर आप गुरु और शनी के प्रकोप से पीड़ित है तो आपको एक सीधा सा उपाय करना है आपको शुक्ल पक्ष के प्रतम गुरुवार से नियमित रूप में काली हल्दी पीस कर तिलक लगानी हैं दोस्तों याद रखेगा शुक्ल पक्ष के प्रतम गुरुवार को नियमित रूप में मतलब थोड़ी सी काली हल्दी लेनी है जिससे आपका जो टीका है उसमें पानी है यह सब कुछ नहीं आपको उसको एकदम अच्छे से पीस करके उसका तिलक बनाना है थोड़ा गरगरा जैसा होगा थ लगा देना है इससे जो दोनों ग्रह है वह शुब हो जाएंगे और फल देने लगेंगे दोस्तों जो आपको पीड़ा हो रही थी वो आपकी खतम हो जाएगी और अगर आप इसको रेगिलर्ली करोगे मतलब एक बार तो किया आपने हर अगर जब आपका यह चल रहा हो जि बहुत जादा लाब होगा दोस्तों और ऐसा भी हो सकता है कि आपका जो शुब फल देने लग जाए दोनों ग्रह आप एकदम टॉप पर पहुँच जाओ फिर आपको अगर किसी के पास धन आता है और टिकता नहीं है जिसे दोस्तों ऐसा हो रहा है कि आपका जो खर्चा है वो बहुत जादा है और जो आपकी कमाई है बहुत कम है ऐसा लग रहा है घर में तो उसके लिए एक उपाय है आपको शुक्ल पक्ष के प्रथम शुक्रवार को चांदी की डब्बी में काली हल्दी नाक केसर और सिंदूर रखना है और मा लक्ष्मी के चर्णों में स्पर् आपको शुक्ल पक्ष के प्रथम खुरुवार को एक चांदी की डब्बी लेनी है उसमें काली हल्दी थोड़ी सी दोस्तों कॉंटिटी जादा नहीं थोड़ी सी आप ले सकते हैं और नाक केसर लेना है और सिंदूर लेना है उस जब्बी में तीनों को रखके आपको लक् भुआ दोस्तों कुन रखा होता है जो आपकी तुझोरि होती है या कोई भी धन का जो स्तान होता है वहां पर रख देना है यह उपाय करने से आपकी जो खर्चे है या तो जितना आपका खर्चा है जो extra खर्चा है वह नहीं होगा और आपकी कमाई का श्रोट तो बढ़े रखेगा ही बढ़ेगा लेकिन आपका जो खर्चा है वो भी गंट्रोल होगा इसमें दोस्तों खर्चा कंट्रोल हो जाएगा कमाई बढ़ जाएगी एक बात और है अगर अभी जैसा चल रहा है कि किसी का भी कोई काम नहीं चल रहा है मैंने काफी लोगों को देखा मेरे दोस ढंदा है इसके लिए दोस्तों एक उपाई हय यह मैंने सामने देखा है कि काम कर रहा है दोस्तों काफी लोगों को मैंने बताया यह यहाँ पे भी बताया तो काम जरूर कर रहा है यह आप ट्राइक करिएगा और यह अचु अचा हुपाई है क्योंकि यह काली हल्दी का आपको शुक्ल पक्ष के प्रथम गुरुवार को पीले कपड़े में काली हल्दी डालनी हैं। इससे आपका जो व्यवसाई है जो आप बिजनस कर रहे हो या जॉब भी कर रहे हो तो आपको जॉब में प्रमोशन मिलेगा और जो आपकी प्रगति शील है, जो आपकी बिजनस है वो एक बार में जटके में बढ़ेगी दोस्तों क्योंकि यह काली हल्दी का उपाय है दोस्तों और यह अचूक है वेदो पुरानों में लिखा है दोस्तों फिर दोस्तों अगर आप मशीन का काम करते हो जैसे कि छोटी factory है या फिर बड़ी factory है आपकी और उसमें कोई मेंगी वाली जो मशीन इकदम बड़ी वाली जो मशीन होती है इकदम मेंगी जो मशीन आप खरीदते हैं वो चल नहीं रही हो या बार-बार प्रोब्लम करती हो तो उसके लिए दोस्तों ये उपाए है आपको काली हल्दी को पीस कर केसर और गंगा जल मिला कर पहले जो बुधवार को उस मशीन पे स्वास्तिक बनाना है उससे दोस्तों याद रखिएगा जो भी पहला बुधवार आएगा उस दिन आपको काली हल्दी को पीस कर उसमें आपको केसर और गंगा जल मिलाना है और उस मशीन के उपर स्वास्तिक बना देनी है इससे मशीन को एक नहीं मजबूती मिल जाएगी यह मशीन का बैकबोन बन जाएगा और आपका मशीन कभी खराब नहीं होगा ये याद रखेगा ये काली हल्दी का उपाए है दोस्तो फिर दोस्तो धिपावली के दिन का एक उपाए है वो अभी नहीं लेकिन धिपावली पर आप कर सकते हो तो याद रखेगा धिपावली के दिन आप ये जरूर करना है ये गाट बन कर रख दीजे कि धिपावली वाले अंस्त्रों में काली हल्दी के साथ एक चांदी का सिक्का रखकर धन रखने के स्थान पर रख देना है जैसा कि आप लोग जानते हो दोस्तों कि दिपावली का टाइम लक्षमी जी का फेवरेट टाइम होता है लक्ष्मी जी आपके घर में उस दिन विराजती है दिपावली के दिन बहुत सारे टोटके भी होते हैं दोस्तों बहुत सारे उपाए भी होते हैं यह जो उपाए है यह टोटकों में राजा माना जाता है धन प्राप्ति के लिए यह काली हल्दी का अच्चू को पाए है तो याद रखेगा आपको यह सरूर करना है दिपावली वाले दिन और एकदम गाड बान करके रख लेना है कि दिपावली आए तो आपको यह उपाए करना ही करना है देखे दोस्तो आजकल ऐसा भी हो गया है और बहुत सारी चीजे हैं जिसे बोला जाते हैं कि एकदम जादा स्ट्रेस हो गया है तो कोई व्यक्ति एकदम अलग टाइप से डिप्रेस बिहेव करने लगता है उसके लिए भी ऐसा काली हल्दी का एक तोटका है आपको एक शुब समय देख करके मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपको एकदम मतलब सुबह और शाम का टाइम जो होता है दिन में आप वह ले सकते हैं शुब समय का मतलब शाम को जब आप दोनों संजा की बत्ती करते हो उससे थोड़ा पहले आपको काली हल्दी को कटोरी में रखके लौबान की धूब दिखा कर शुद करना है याद रखेगा दोस्तो काली हल्दी को कटोरी में रखकर लौबान की धूब दिखा कर शुद करना है फिर एक तुकडे में छेद कर धागे की मदद से उसके गले में पहना देना है और नियमित रूप से कटोरी की थोड़ी सी हल्दी कर्चून ताजे पानी से सेवन कराते रहें दोस्तो याद रखेगा जिसको डेप्रेशन हुआ है या थोड़ा पागलपन भी जिसको कहते हैं एक्दम डीप वालब डेप्रेशन ने चला गया है कोई व्यक्ति तो उसको आपको मैंने जैसा कहा है कि आपको अच्छा टाइम देखना है और उसके बाद जो तुकड़ा है उसमें छेद करना है और जो व्यक्ति है उसके गले में पहना देना है और जो कटोरी है उसमें ही याद रखेगा दोस्तों दूसरी कटोरी आपको नहीं लेनी है वो कटोरी में आपको थोड़ी सी काली हल्दी का चुण ताजे पानी के साथ सेवन कराते रहना है उस व्यक्ति को इससे अगर सब कुछ सही रहा आपने इसको अच्छे से किया तो ओपर वाला आपड़ महरबानी करेगा उस व्यक्ति को ठीक करेगा दोस्तों यह काली हल्दी का उपाय है अचुक उपाय माना जाता है दोस्तों वेदो-पुरानों में लिखा है कि काली हल्दी अचुक होती है तो मेरी बात का ध्यान रखिएगा कि यह जो उपाय मैंने बताए है ज्यादा नहीं है आपकी धन प्राप्ती के लिए आपके घर में सुख शान्ती के लिए और जो पीड़ा अपर हो रही है ग्रहों की वज़र से हुई या किसी भी तरह की पीड़ा पर हो रही है इससे आपको अचूक उपाय देगा आखिर में अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इस पर लाइक और कमेंट जरूर करें और अगर आपको कोई भी डाउट है कुछ भी है कमेंट जरूर करें और अगर आपको एकदम पर्सनल से आपको ऐसे शाई है कि यह आप पब्लिक में नहीं बताना है तो मैंने अपना मेल आईडी नीचे मेंशन कर दिया है आप मुझे डारेक्ली मेल करके भी अपनी परेशानी बता सकते है इसलिए आखिर में चलता हूँ दोस्तो जश्यक्ष्णा